एसआई को महिला आरक्षक ने कार से कुचलकर की हत्या, लव ट्रायंगल का मामला। मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले के करेरा के मूल निवासी एसआई को एक आरक्षक ने कार से कुचलकर मार दिया। मृतक एसआई मंगलवार शाम वे अपनी बाइक से राजगढ़ चौराहा से भोपाल बाईपास की ओर जा रहे थे। तभी उनके पीछे से आए एक कार ने उन्हें टक्कर मारी। कार कुछ आगे जाकर वापस लौटी और दोबारा एसआई को कुचला। कार में महिला सिपाही और एक युवक सवार था। पुलिस का अनुमान है कि सिपाही ने किसी मामले को लेकर एसआई को कुचलवा दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक मूलतः शिवपुरी जिले के करेरा निवासी एसआई दीपांकर गौतम सैंतीस साल पुलिस लाइन में पदस्थ थे। मंगलवार शाम वे अपनी बाइक से राजगढ़ चौराहा से भोपाल बाईपास की ओर जा रहे थे। तभी उनके पीछे से आए एक कार ने उन्हें टक्कर मारी। इससे वे कुछ दूर तक कार के साथ घिसटते रहे, फिर बेहोश हो गए। कार आगे निकली लेकिन कुछ देर बाद वापस पीछे आए और एक बार फिर दीपांकर और उनकी बाइक को रौंद दिया। दीपांकर को गंभीर अवस्था में इलाज के लिए भोपाल ले जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। ये घटना मंगलवार दोपहर तीन बजे की बताई जा रही है। घटना के बाद कुछ लोगों ने कार को रोक लिया और उसमें सवार एक युवक और युवती को पक्का पुलिस के हवाले कर दिया। पता चला है कि कार में पचोर में पदस्थ एक सिपाही बैठी थी। उसी ने दीपांकर को मिलने के लिए बाईपास की तरफ बुलाया था। पुलिस इन दोनों से पूछताछ कर रही है। सिटी टीआई वीरेंद्र सिंह धाकड़ ने फिलहाल मामले में कुछ भी बताने से इनकार कर दिया है। रात में एसपी आदित्य मिश्रा भी ब्यावरा पहुंचे। वे घटना के सिलसिले में पूछताछ कर रहे हैं। पुलिस सूत्रों ने बताया कि दोनों ने हत्या कबूल कर ली। इधर दुकानदारों ने घायल एसआई को अस्पताल पहुंचाया। उन्हें भोपाल रेफर किया गया, जहां रास्ते में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। सूत्रों के अनुसार महिला आरक्षक पल्लवी के साथ कार सवार युवक करण ठाकुर है। दोनों के बीच प्रेम प्रसंग है। बताया जा रहा है कि कुछ समय पहले झगड़े में करण ने पल्लवी को गोली मार दी थी। ये गले के पास से लगकर निकल गई थी। उसने खुद को भी गोली मारी, पर बच गया। कुछ समय तक दोनों अलग रहे, पर फिर साथ हो गए। इसी बीच दीपांकर की एंट्री हुई। बताया जा रहा है मंगलवार को दोनों को मिलने बुलाया था दीपांकर ने, इसलिए उन्होंने अपने दोस्त को कॉल कर बुलाया था। कहा था ये दोनों मुझे मार देंगे।